नवस्कार दोस्तों, मैं हुँ सिद्धात। आज हम बात करने वाल है राष्ट्रपती चुनाव की हुआ है। अमारी इंडिया के हॉन्रेवल प्रेसिडेंट रामनात कोविन, इनका कारेकाल 24 जुलै 2022 को समाप्थ होने जा रहा है। उनके रजिगनेशन के पहले राष्ट्रपती चुनाव कम्प्लिट होने चाहिए। मुख्य चुनाएक तो राजय कुमार ने इसकी गोशना कर दी है। राष्ट्रपती का चुनाव के से होता है। सबसे पहले राष्ट्रपती का चुनाव कोन करता है। भारत के राष्ट्रपती के चुनाव के लिए एक निर्वाचिक मंडल होता है। उनमें राज्य सभा के सदस्य, लोग सभा के सदस्य, सभी राज्यों के MLA, प्लस केंदर शासित प्रदेश्यों के MLA. लेकिन इनमें कुछ exception भी है, जैसे कि राज्य सभा में टोटल 245 सदस्य होते हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ 233 ही ओड कर पाते हैं. क्योंकि जो बाके के 12 सदस्य होते हैं, उक खुद राश्ट्रपति ने चुने होते हैं. और सब लोगों के बात करें, तो लोग सभा के 543, प्लस राज्य सभा के 233, और प्लस सभी राज्यों के और केंदर शासित प्रदेश्यों के टोटल MLA मिला कर होए 4116. इसका मतलब भार के राश्ट्रपति के चुनाव में टोटल 4,892 सदस से हिस्सा लेंगे. भारत के राश्ट्रपति का चुनाव कब होता है? राश्ट्रपति का चुनाव वर्तमान राश्ट्रपति के कारेकाल के समाप्त होने से पहले कराया जाता है. वर्तमान राश्ट्रपति के कारेकाल के अंतिम 60 दिनों में चुनाव की प्रक्रिया पूरी होनी चाहिए। चुनाव का कारेकरव इस प्रकार से नियुगत किया जाता है कि नया राष्ट्रपती पुराने राष्ट्रपती की कारेकाल के समापती की अगले ही दिन से अपना काम शुरू कल रहे। हर 5 साल 25 जुलाई को ही भारत के नय राष्ट्रपती शपत लेती ही। अगला सवाल है को लड़ सकता है राष्ट्रपती का चुनाव। भारत का कोई विनागरिक राष्टपदी का चुनाव लड़ सकता है। चुनाव लड़ने के लिए कम से कम 35 साल की उम्र होना जरूरी है। लेकिन जो लाप के पत्पर है ओ इस चुनाव में भाग नहीं ले सकता है। जैसे कि राज्यों के मंत्री, मुख्य मंत्री, एक्सेटर ऐसा 1944 से होता आ रहा है। बतलब 50 जन आपके सपोर्ट में हैं और आप लोग सभा के सदस्य होनी के पात्रता रखते हैं तब आप राष्टपती का चुनाव लड़ सकते हो। चुनाव के ओट्स में एक कास फर्मिला यूज होता है जिसका उलेक सभीधान के आर्टिकल 55 में किया गया है। और अर्टिकल 52 ए बताता है कि भारत को एक राष्टपती होना जरूरी है। जो UPSC और competitive exams की तयारी करते हैं उनको एक टॉपिक बहुत जरूरी है। और आपको भी जानना चाहिए दोस्तों और एक टॉपिक जरा ध्यान से लेखना। 1971 के census में जो population दर्शाई गई है उसके आधार पर राज्यों की विधाय के वोट की value निकालने के लिए राज्यों की लोग संग्या को हमें number of MLA से divide करना पड़ता है। और जो संग्या हमें प्राप्त होती है उसे फिर से 1000 से divide करना पड़ता है। जैसे कि पिछले चुनाव में UP में टोटल MLA 403 है और UP की population 1971 के अनुसार 8,38,9,775 थी। इस परमेले के अनुसार जन संग्या को number of MLA से divide किया जाता है। इसका मतलब 8 करोड की population को 403 से divide किया तब हमें मिलता है 2,8,300 और आयो होए answer को फिर से 1000 से divide करना पड़ेगा। अब हमें 208.06 answer मिलेगा। यह होती है राज्यों के total votes की value। लेकिन राज्य के पूरे MLA के vote की value निकालने के लिए हमें 403 को 208 से गुना करना पड़ेगा। और अब हमें मिलेगा 83,824। यह होता है राज्य के पूरे total MLA के vote की value। अब इसी तरह से 700 के votes की value कैसे निकालते है यह जानते है। मतलब जो राज्यसभा और लोग्सभा की सदस्य होते है उनके votes की value। अब पूरे इंडिया के total MLA के votes की value देखे तो वह होते है 5,494,495 इस संख्या को divide करना पड़ेगा 700 की सदस्यों की संख्या सी। ध्यान से देखना दूस्तों समझ रहे होना लोग्सभा की सदस्य 543 और राज्यसभा की सदस्य 233 एह होते है सांसत के सदस्य। मतलब total मिलाकर हुए 776 और जो एह संख्या है 776 इसे हमें divide करना पड़ेगा total number of MLA के votes की संख्या से जो होते है 5,00,000 और जो something। उससे divide किया तब हमें मिलता है 708 अब इससे हमें गुणा करना पड़ेगा 776 से और जो संख्या मिलेगी ओह होती है 5,9,408 राश्ट्रपती के कुल vote मिलाने के लिए MP के vote की value, MLA के vote की value इनको जोर देना होता है और राश्ट्रपती को चुनाव जीतने के लिए 50% से एक अति सबसे पहले राश्ट्रपती राजेंदर प्रसाद और सबसे पहली महिला राश्ट्रपती प्रतिभाप पाटल और सबसे पहले मुस्लिम राश्ट्रपती थे जाकिर हुसेन और राजेंदर प्रसाद जो है वो इंडिया के तीन बार राश्ट्रपती बन चुकी है अब मेन स को विस्तार से जानते हैं द्रोपदी मुर्मु इनका जन्म उडिशा में 20 जून 1958 को हुआ था अगर ये राष्ट्रपती बनती है तब भारत की पहली ऐसी राष्ट्रपती होगी जिनका जन्म स्वत्तंत्रता के बाद हुआ हूँ मारे पीएम नर्यंद्र मोदी इनका भी जन्म स्वत्तंत्रता के बाद हुआ है मतलब एक फैक्ट बन रहा है भारत के दोनों टॉप के पोस्ट राष्ट्रपती और प्रधान मंत्री दोनों का जन्म स्वत्तंत्रता के बाद हुआ है मतलब एक नए भारत की शुरुआत है द्र चार साल चारकंड की राज्यपाल में बनी थी ये श्वंत सिन्ना इनका जन्म बिहार में 6 नोवेंबर 1937 को गुवा था इनके करियर की शुरुवात सिल्व से रुशेश से हुई थी ये 1960 की बैच के आई एस ऑफिसर दे इन्होंने 24 साल इंडिया के प्रमुक पदोपर नोकरी की है इन्होंने फिर पॉलेटिक्स में एंट्री की जन्ता जल्ब से और बाद में बीजेपी में और अब तुरुनमुल कॉंग्रेस से 2022 का प्रिसेडेंटल चुनाव लड़ने वाले ही अब इस चुनाव में कोन होगा भारत का अगला राष्ट्रपती एह हमें 21 तारिक को ही पता चलेगा हाशा करता हूं आपको एफ वीडियो इंफ्रमेटिव लगा होगा और एससे और वीडियोज देखनी कि लिए चैनल को सब्स्राइब कोर। और वीडियो नोटिवेशन पानी के लिए बेल आइकन दवाब और आपको एक विडियो के से लगी आपके इस वीडियो के बारे में क्या विचार है मुझे कमेंट में बढ़े